जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका Sleepy Classes के यूट्यूब चैनल पे। मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों आज है 10th मार्च और आज के दिन दोस्तों हम डिस्कस करेंगे तीन इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू में से। तो अगर मैं टॉपिक वाइज डिस्ट्रीब्यूशन कहूं तो एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस में से, ये रहेगा इश्यूज रिलेटेड टू एजुकेशन, तो ये आपका जीएस टू का कंपोनेंट बन जाता है। एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंटरनेशनल रिलेशंस में से, ये भी आपके जीएस टू का कंपोनेंट बन जाता है। और एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे द हिंदू में से, ये वाटर मैनेजमेंट से रिलेटेड आर्टिकल आया था, तो ये आपका जीएस वन का कंपोनेंट भी है, जीएस थ्री का कंपोनेंट भी बन जाता है, या चाहें तो आप इसके कंटेंट को एसे के लिए भी यूटिलाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों इन तीनों आर्टिकल्स की डिस्कशन करेंगे। तो मैंने जो क्वेश्चंस डाले हैं तो सिलेक्टिव, यहाँ पे मैंने लिखा है कि questions are framed from selected editorials, because काफी ऐसे एडिटोरियल्स आते हैं डे बाय डे जो रेपिटेटिव होते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल ये जो आईआर का एडिटोरियल आया है रिटन बाय एम के नारायणन, तो ये यूक्रेन और रशिया के मुद्दे को लेके, तो इसको लेके हमने पहले भी बहुत कवरेज करी है और पहले भी बहुत क्वेश्चंस डाले हैं। तो जो बच्चे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो वो इस आ, इस आर्टिकल का और इस आर्टिकल के जो एंड में क्वेश्चन है वो दिया गया, तो इसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपनी चर्चा आज की। पहला आर्टिकल आफ्टर द इवैक्यूएशन, तो ये आनंद कृष्ण ने लिखा है। देखिए दोस्तों, अब हमको बहुत सारे लोगों को शायद ये पता नहीं था कि यूक्रेन में इतने सारे बच्चे हमारे वहाँ पे मेडिकल डिग्री के लिए पढ़ते हैं, एमबीबीएस के कोर्सेज कर रहे हैं। देखिए डॉक्टर बनना हर किसी का सपना होता है, पेरेंट्स की हार्ड एंड मनी होती है, बच्चों का सपना होता है कि भी हमने डॉक्टर बनना है। और डॉक्टर बनना इंडिया में इतना आसान काम भी नहीं है, कितना कॉम्पीट करना पड़ता है। अब नीट के मुद्दे को लेकर कितनी कॉन्ट्रोवर्सी पीछे रही थी, ठीक है, तमिलनाडु का भी नीट, जो नीट एग्जाम्पशन बिल था उसको लेकर कितनी कॉन्ट्रोवर्सी रही थी। कॉलेजेस, जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, सरकार कह रही है कि हम मेडिकल कॉलेजेस बढ़ा रहे हैं, सीटें बढ़ा रहे हैं, लेकिन लोगों की एस्पिरेशन बहुत ज़्यादा है। अब अपनी एस्पिरेशन को मीट करने के लिए लोग मीलों दूर जाते हैं, Canada, UK, Australia, Ukraine, Russia. तो अब इनफैक्ट ये बात अब सामने आ रही थी न्यूज़ में कि बहुत सारे बच्चे हमारे रशिया में, इवन ताइवान में, चाइना में, यूक्रेन में जाते हैं मेडिकल स्टडीज़ के लिए। और यूक्रेन में जो फीस है फॉर that matter, अगर हम बात करें यहाँ पे अगर किसी प्राइवेट कॉलेज से आपने मेडिकल एजुकेशन की अपनी डिग्री करनी है, एमबीबीएस करनी है, तो बहुत आपको पैसे निकालने पड़ते हैं, लेकिन वहाँ पे कंपैरेटिवली बहुत कम पैसे में आपको सीट मिल जाती है। तो अब ये क्राइसिस के सामने, अब देखिए हम ऑपरेशन गंगा के चलते कितने बच्चों को इवैक्यूएट कर रहे हैं ना, दो बच्चे हमारे मारे भी गए थे इस इवैक्यूएशन प्रोसेस में। लड़ाई चल रही है, लड़ाई का माहौल है, बहुत टेंशन बनी हुई है, पेरेंट्स बहुत वरिड हैं। तो अब यहाँ पे एक सिचुएशन हमारे सामने ये अनफोल्ड हो रही है कि क्या हम अपने मेडिकल एजुकेशन की अगर हम बात करें उस प्रोसेस को कैसे ज़्यादा स्ट्रेंथन कर सकते हैं। क्या अभी ज़रूरी है यहाँ पे हमको ये गौर करने के लिए कि जो बच्चों की एस्पिरेशंस है उसको हम कैसे मीट कर सकते हैं यहाँ पे क्वालिटी मेडिकल एजुकेशन इंडिया में प्रोवाइड करके। तो क्लियरली एक डिमांड सप्लाई मिसमैच का एक यहाँ पे इशू है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की एस्पिरेशन है लेकिन इतने कॉलेजेस नहीं हैं, ढंग की टीचर्स नहीं हैं, सीटें नहीं मिलती हैं, और अगर सीट मिल भी जाए तो वो बहुत महंगी मिलती हैं। अब हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, तीस लाख की सीट हो या पचास लाख की सीट हो। तो उसके बजाय अगर यूक्रेन जैसी कंट्री में अगर एक साल की फीस चार लाख या पांच लाख रुपए भी है तो फिर पेरेंट्स कहते हैं चलो वहां पर पढ़ना ज्यादा इकोनॉमिकल है, साथ में बच्चा डॉक्टर बन के आ जाएगा। तो अब यहाँ पे एक मौका है इंडिया को ये देखने के लिए कि भाई हम कैसे अपनी यहाँ पे जो मेडिकल डिग्री है वो और स्ट्रेंथन कर सकते हैं और बेटर कर सकते हैं, कैसे हम लोगों की एस्पिरेशंस को और अच्छे तरीके से मीट कर सकते हैं।
अब declining charm of medical education की अगर हम बात करें, किसी कोई ज़माना था, देखिए आज के ज़माने में तो सिर्फ ये जॉब्स तो नहीं रही ना कि आपने डॉक्टर बनना है कि आपने इंजीनियर बनना है। आज के टाइम पे लोग ब्लॉगर्स हैं, फूड ब्लॉगर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, ठीक है, फैशन डिज़ाइनर्स हैं, मूवी स्टार्स हैं। एक ज़माना था, राइट, एक ज़माने में कि भी आप डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, टीचर बन जाओ, बैंकर बन जाओ, लेकिन अब लोगों के एस्पिरेशन बढ़ रही हैं। लेकिन अगर हम मेडिकल करियर की बात करें तो आज के टाइम पे शायद इतना चार्म नहीं रहा मेडिकल करियर को लेकर जितना आज से कुछ बीस तीस साल पहले था। लेकिन अब यहां पे दो तरह के लोग हैं जो कि मेडिकल डिग्री परस्यू करना चाहते हैं। एक तो वो लोग हैं, अगर हम मिडिल क्लास फैमिलीज की बात करें, जो जो चाहते हैं कि अभी हम मेडिकल डिग्री हासिल करके देखिए, इतना आसान भी नहीं है। अब अगर एक बच्चा अगर सतारह अठारह साल की उम्र में कॉलेज में आता भी है तो पैंतीस छत्तीस साल तक तो वो पढ़ता ही रहेगा, मेडिकल की अपनी पढ़ाई करता रहेगा, तो कहीं चालीस साल की उम्र में जाकर सेटलमेंट होती है। अगर आप बीटेक करते हैं, इंजीनियर बनते हैं, तो चलो आप बाईस तेईस साल की उम्र में आपको नौकरी मिल जाती है, आप अपना कमाना शुरू कर देते हैं। अब ये वाला पाथ कौन चूज करेगा? वो जो थोड़ा अगर अपनी सोशल इकोनॉमिक मोबिलिटी को बढ़ाना चाहते हैं, जो थोड़ा सोशल लैडर में क्लाइंब करना चाहते हैं, जो अपनी एस्पिरेशन को मीट करना चाहते हैं, या दूसरे जो डॉक्टर्स के बच्चे होंगे, ठीक है। अब खास करके जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जो डॉक्टर्स काम करते हैं, सरकारी हॉस्पिटल में जो डॉक्टर्स काम करते हैं, अब वो तो अफोर्ड कर सकते हैं अपने बच्चों को महंगी एजुकेशन देना, चाहे वो अब्रॉड में हो चाहे वो इंडिया में हो, क्योंकि ये जो मेडिकल एजुकेशन का मुद्दा है ना, ये बहुत हाईली प्राइस सेंसिटिव है, ठीक है। हर किसी को अच्छा नहीं लगता कि अपना देश छोड़ के बाहर जाना, बिकॉज यहाँ पे एक तो पहली बात सीट मिलती नहीं है इतनी आसानी से, इतना एग्जाम पे आपको कंपीट करना पड़ता है। तो अगर मैं अगर एक रेशियो की बात करूं, जैसे UPSC की हम बात करते हैं, UPSC का अगर एग्जाम निकालना है तो प्रोबेबिलिटी कितनी है, point zero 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 one percent है। तो अगर हम यहाँ पे मेडिकल एजुकेशन की भी बात करें तो only top point two five percent of the applicants उनको सीट मिलती है। तो अब अगर हम चैलेंजेस की बात करें मेडिकल एजुकेशन की, तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि जो सप्लाई डिमांड जो सप्लाई डिमांड का मिसमैच है, इसको ओवरकम करना बहुत जरूरी है, ठीक है। उसके बाद बात आती है अच्छे क्वालिटी ऑफ टीचर्स की। अकेडमिक क्वालिटी की बहुत प्रॉब्लम है। देखिए अब अब हलवाई की दुकान की तरह इतने सारे कॉलेजेस खुली जा रहे हैं, चाहे इंजीनियरिंग कॉलेज हो चाहे मेडिकल कॉलेजेस हो। क्या वो कॉलेजेस एफिशिएंट हैं? क्या वो कॉलेजेस क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं? क्या उस कॉलेजेस में क्वालिटी टीचर्स हैं जो पढ़ा रहे हैं? अब इसके चलते मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने कुछ नॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए थे ताकि टीचर्स की भी जो क्वालिफिकेशन पे क्वालिटी चेक हो सके। तो मेडिकल काउंसिल ने कहा कि भी ठीक है, जो भी टीचर पढ़ाना चाहता है उसको पब्लिकेशंस अपनी करनी पड़ेंगी, requirement of publications for promotions to improve the academic rigour of the faculty. लेकिन अब पब्लिकेशन करना कौन सा कोई मुश्किल बात है, ठीक है, किसी भी आप टॉपिक के ऊपर पब्लिकेशन कर सकते हैं, थीसिस लिख सकते हैं, ठीक है। तो कॉलेजेस भी बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं और टीचर्स भी बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, तो क्वालिटी में डिक्लाइन जरूर आएगा, बेशक अगर क्वांटिटी बहुत ज्यादा बढ़ रही हो। अब यहां पे एंट्री ऑफ मिडिल मैन की अगर हम बात करें, देखिए चाहे आपने कुछ भी करा हो, लेकिन आपको ज़रूर 18 साल की उम्र के बाद आपको ज़रूर एक बच्चों को एक बहुत वो ड्रीम होता है कि जी हमने बाहर जाना है, अपनी एजुकेशन परस्यू करनी है, किसी ने कनाडा जाना है, यूके जाना है, ऑस्ट्रेलिया जाना है। अब इसी बात को जो मिडलमैन हैं, जो इमिग्रेशन एजेंट्स हैं, वो इस बात को बहुत मैनिपुलेट करते हैं, ठीक है। अब वो इस बात का फायदा भी उठाते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल अगर अब आपने, चलो आपका आपने ग्यारहवीं बारहवीं में मेडिकल कर ली, ग्यारहवीं बारहवीं में मेडिकल करने के बाद यार आपको लगे कि भाई मेरा इतना स्कोर नहीं आया, मैंने एग्जाम नहीं क्लियर किया, तो फिर क्या, अब आपने दो साल इतनी कोचिंग ली, पेरेंट्स ने आपको फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया और आपके पेरेंट्स ने कुछ सेविंग्स रखी थी कि भी चलो हम अपने बच्चे को डॉक्टर बनाना है तो कल को जाके उसको अगर सीट दिलवानी पड़ेगी तो हम अपना बजट सेट सेट असाइड रखेंगे उसके एजुकेशन के लिए, लेकिन आप वो नहीं कर पाए, आपका एग्जाम नहीं क्लियर हो पाया, तो क्या होता है, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे आपको जो ये जो इमिग्रेशन एजेंट्स हैं वो आपको अप्रोच करना शुरू कर देते हैं कि कोई बात नहीं, अगर यहाँ पे आपका एग्जाम नहीं क्लियर हुआ, यहाँ पे अगर आपको सीट नहीं मिल रही है तो नो वरीज, आपको हम बाहर अब्रॉड में एक सीट दिलवा देंगे, ठीक है। So countries like Nepal, Mauritius, Ukraine, क्योंकि एट द एंड क्या है कि डॉक्टर का टैग लग जाएगा बच्चे के आगे, तो पेरेंट्स अब इसी बात पे देखिए वो गलेबल होते हैं, वल्नरेबल होते हैं, अब मजबूरन अपने बच्चे की खुशी के लिए वो ये पैसे भी लगा देते हैं दाव पे। अब देखिए ये सोचने की बात है कि बहुत हार्ड अर्न सेविंग्स होती है, जिंदगी भर की कमाई होती है, कोई आसान काम नहीं होता कि अगर आपने अपने बच्चे को एक मेडिकल की सीट भी दिलवानी है तो उस केस में बहुत जरूरी है कि क्यों ऐसे ऐसे हम why to be very why to get caught in this trap, क्यों ना हम यहाँ पे ही यहाँ पे अपने बच्चों की एस्पिरेशंस को मीट करने के लिए ढंग के कॉलेजेस खोलें, राइट। इतना कॉम्पिटिटिव हमने क्यों बनाया हुआ है इस प्रोसीजर को, थोड़ा इसको रिलैक्स क्यों नहीं कर देते हैं। अब हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की जो बात करते हैं दो हज़ार बीस में जो इंट्रोड्यूस की गई थी, उसमें भी तो ये बात करी गई ना कि कैसे हम बच्चों के ऊपर अकेडमिक स्ट्रेस को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो उसी तरह से मेडिकल जो स्टूडेंट्स हैं जो अपनी एस्पिरेशंस को मीट नहीं कर पा रहे हैं, जिनको बाहर धक्के खाने पड़ रहे हैं, क्यों ना यहाँ पे ही उनको क्वालिटी एजुकेशन मिल सके। Now what is the way forward? Now अब ऐसे प्रपोजल्स बीच में आए थे कि क्यों ना अगर हमने सीट्स बढ़ानी है, अगर मेडिकल एजुकेशन के लिए हमने सीट्स बढ़ानी है, तो क्यों ना जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं उसको हम कन्वर्ट कर दें मेडिकल कॉलेजेस में, ठीक है, using a PPP mode, public private partnership model. चलो ये सजेशन था कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स को मेडिकल कॉलेजेस में कन्वर्ट कर दें। देखिए हॉस्पिटल्स की तो कमी बहुत ज़्यादा है, क्या ये प्रपोजल बहुत अच्छा है, बहुत समझदारी का प्रपोजल है? तो इस आर्टिकल में ऑथर कहते हैं कि ये जो आइडिया है, ये जो प्रपोजल है, बहुत डेंजरस आइडिया है। हॉस्पिटल्स को मेडिकल कॉलेजेस में क्यों कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है, हॉस्पिटल्स की तो रिक्वायरमेंट रहेगी ना, इतने ज़्यादा भरपूर हॉस्पिटल्स तो नहीं है। अगर हम डॉक्टर टू पेशेंट रेशियो की भी बात करें तो हमारा डॉक्टर टू पेशेंट रेशियो भी बहुत कम है, much less than what the W H O has prescribed. अब ये आइडिया बुरा क्यों है? तो यहाँ पे दो कारण बताते हैं इसमें जो ऑथर है इस एडिटोरियल में। पहली बात कि अगर आप इसको कन्वर्ट कर भी दोगे तो इसका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क कितना एफिशिएंट होगा, और दूसरी बात कि आप कह रहे हो कि जी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स को मेडिकल कॉलेजेस में हम कन्वर्ट कर देते हैं पीपीपी मॉडल में, ये जो पब्लिक प्राइवेट मॉडल होगा कितना ट्रांसपेरेंट होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए अब ये कोई हिडन बात तो ये this not this is an open this thing कि भाई ये जो नेक्सस है between the public officials and the private sector, खास करके जब कॉलेज एजुकेशन की बात आती है, चाहे टेक्निकल कॉलेजेस हो चाहे मेडिकल कॉलेजेस हो, तो आप कितना ट्रांसपेरेंट तरीके से इस पब्लिक प्राइवेट मॉडल को रन कर पाओगे, वो वो यहाँ पे एक क्वेश्चन खड़ा होता है। तो यहाँ पे सुझाव ये दे रहे हैं इस एडिटोरियल में ऑथर कि क्यों ना सरकार मेडिकल एजुकेशन को सब्सिडाइज करे, खास करके प्राइवेट सेक्टर में भी और खास करके उन बच्चों के लिए जो कि social social economic disadvantage background से आते हैं।
और उसके साथ के साथ अंत में ये सजेशन दिया गया है कि जो असेसमेंट ऑफ मेडिकल कॉलेजेस है वो भी ढंग से होनी चाहिए। पीरियोडिक, जो पीरियोडिक तरीके से quality assessment of medical college, colleges होनी चाहिए। उनकी फैकल्टी की बात करें, उनके लेबोरेटरीज की बात करें, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, ये सब का बहुत पीरियोडिक चेक होना चाहिए। और जो भी रिपोर्ट्स इस चेकिंग के बाद, क्वालिटी चेक के बाद आती है, that should be made open in the public domain. तो क्वेश्चन क्या बनता है? What are the challenges <clears throat> faced by the students wanting to pursue a, uh, wanting to pursue a MBBS degree in India? Suggest measures to strengthen medical education in India. तो इस क्वेश्चन को आप 250 शब्दों में कमेंट कर सकते हैं। चलिए तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले एडिटोरियल के टुवर्ड्स। तो ये एडिटोरियल जो है an unnecessary war and its grave portents. तो दोस्तों ये, अ, एम के नारायणन ने आर्टिकल लिखा था हिंदू में। अब क्योंकि वो हमारे फॉर्मर, अ, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रह चुके हैं <clears throat> तो बहुत ब्रीफली, बहुत सिलेक्टिवली <clears throat> इस एडिटोरियल में जो मेन बात क्या है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। वैसे देखिए रशिया यूक्रेन को मुद्दे को लेकर हमने बहुत डिस्कशन करी है, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव भी हमने चर्चा करी है, राइट। तो इसको इस, इसके कारण मैंने इस <clears throat> एडिटोरियल के एंड में कोई क्वेश्चन नहीं डाला बिकॉज रेपिटेटिव है, दो हफ्ते से हम इसके बारे में काफी बात कर रहे हैं। अब ये क्या कहते हैं यहाँ पे, ये कहते हैं कि भाई ये ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न है कि इकोनॉमिक कंसर्न है जो क्राइसिस यूक्रेन में चल रहा है, ठीक है। देखिए कितने सारे शहरों में बॉम्बिंग हो रही है, कितने सारे लोग मारे जा रहे हैं, ठीक है। चाहे हम चेरनोबिल की बात करें, चाहे हम कीव की बात करें, खार्किव की बात करें, ज़ापोरिजिया की बात करें, तो ज़ापोरिजिया और चेरनोबिल में तो न्यूक्लियर प्लांट्स भी है, तो वहाँ पर बॉम्बिंग की जा रही है। अब उसके जो रेडियो एक्टिव जो रेडिएशन होंगे उसके, उसके साथ लोगों को भी बहुत हार्म पहुँच सकता है। <clears throat> चलो कहीं न्यूक्लियर प्लांट ना भी हो लेकिन गोलाबारी तो हो रही है, तो लोग मारे जा रहे हैं। तो प्राइमरी कंसर्न क्या है? देखिए प्राइमरी कंसर्न क्या ये है, क्या हम उसी जिद पे अड़े रहें कि यूक्रेन नेटो का हिस्सा बने कि ना बने, या हम लोगों के टुवर्ड्स हम कुछ देखें, लोगों की वेलफेयर के बारे सोचें। अभी तक कोई ऐसा सजेशन क्यों नहीं आ रहा कि इस लड़ाई को हम खत्म करें? हर कोई देश कह रहा है कि भी डिप्लोमेटिकली रिजॉल्व करो, लेकिन पिछले दो हफ्ते से लड़ाई तो और बढ़ी जा रही है। बहुत कम रिगार्ड दिया जा रहा है to the human cost involved. Sanctions की बात हो रही है, नॉर्ड स्ट्रीम 2 पाइपलाइन को बंद करने की बात हो रही है, रशिया की इकोनॉमी को बिल्कुल तबाह करने की बात हो रही है, क्रिपल करने की बात हो रही है, ऑयल इंपोर्ट रशिया से बैन करने की बात हो रही है, लेकिन ह्यूमन कॉस्ट की बात क्यों नहीं यहाँ पे हो रही है? तो चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो चाइना है, चाहे वो इंडिया है, चाहे वो यूके है, चाहे वो फ्रांस है, वो ह्यूमन कॉस्ट की यहाँ पे क्यों नहीं कोई कंट्री बात कर रहा? जो लीडिंग वेस्टर्न इकोनॉमिस्ट हैं वो बार बार यही कही जा रहे हैं कि कैसे हम सैंक्शंस लगा के <clears throat> कैसे हम बहुत <clears throat> हार्ड सैंक्शंस लगा के रशिया के ऊपर हम रशियन इकोनॉमी को क्रिपल कर सकते हैं, लेकिन कोई ये बात क्यों नहीं कर रहा कि इतने सारे लोग मारे जा रहे हैं, इस लड़ाई को बंद कैसे किया जा सकता है? ठीक है, अब देखिए, अब अगर रशिया के फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं कि भाई अगर तीसरा विश्व युद्ध होगा तो वो न्यूक्लियर वॉर होगा, तो इस तरह की चिंताओं को एड्रेस क्यों नहीं किया जा रहा? न्यूक्लियर वॉर में तो फिर सब खत्म हो जाएंगे ना, कोई बचेगा ही नहीं फिर तो। अब सैंक्शंस का तरीका, क्या, क्या सैंक्शंस लगा देने से कुछ फर्क पड़ेगा? क्या सैंक्शंस लगा देने से रशिया अपना अग्रेशन कंटेन कर लेगा? लगता तो नहीं है। ठीक है, तो सैंक्शंस का बहुत ही कम इंपैक्ट होगा रशिया के ऊपर। देखिए चलो <clears throat> अभी हमने ये फ्यू मिनट सीरीज में भी लास्ट लास्ट सैटरडे डिस्कस किया था कि सैंक्शंस लगा देने से अगर आज के टाइम पर रशियन इकोनॉमी की बात करें तो ठीक है, रशिया के पास सिक्स फिफ्टी डॉलर्स के, सिक्स फिफ्टी बिलियन डॉलर्स के रिजर्व्स हैं, <clears throat> तो ऐसा लगता तो नहीं कि अभी शॉर्ट टर्म कोई बहुत ज्यादा डैमेज होगा रशिया को। इनफैक्ट जो यूरोपियन यूनियन की इकोनॉमी है वो बहुत क्रिटिकली डिपेंडेंट है रशियन इकोनॉमी के ऊपर, रशियन गैस के ऊपर, तो इट इज हाईली अनलाइकली कि कुछ इस तरह का इंपैक्ट होगा।
तो वो ठीक है, रशिया को कंडेम जरूर करना चाहिए कि भाई रशिया जो अग्रेशन यूक्रेन में दिखा रहा है, तो इस बात को तो सारे कंट्रीज अभी यूएनएससी के फोरम पे सब कंडेम कर रहे हैं, ठीक है, रशिया अग्रेशन दिखा रहा है, इसमें कोई सही बात नहीं है, लेकिन ये कहना कि सैंक्शंस लगा देने से कुछ इंपैक्ट पड़ जाएगा तो नहीं होने वाला। अगर यूएस को ये लगता है कि भाई सैंक्शन लगा देने से हो सकता है कि भाई जो रशियंस हैं, रशियंस बहुत तंग हो जाएं, बहुत इरिटेट हो जाएं और वो सड़कों पर आके व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करें और क्या पता रशिया में कोई रिजीम चेंज हो, तो ये नहीं होने वाला। व्लादिमीर पुतिन एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैन है, right, it is very difficult to outroot Vladimir Putin, तो he is going to stay there for a long time. So sanctions लगा देने से ये जो फॉर्मूला है कहीं किसी और कंट्री में जरूर काम कर सकता है, बट रशिया में काम नहीं करने वाला, ठीक है। तो क्या और तौर तरीके नहीं है? यहां पे एम के नारायणन ये कह रहे हैं कि भाई और भी तौर तरीके एक्सप्लोर किए जा सकते हैं अगर हमने रशिया के अग्रेशन को कंटेन करना है, इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा देने से कुछ ज्यादा फायदा नहीं होने वाला। Press the pause button, right. और अब यहां पे ये कह रहे हैं एम के नारायण कि इस टाइम पे जो मेन ऑब्जेक्टिव होना चाहिए that should be to save human lives, ठीक है। तो इस वक्त सैंक्शंस लगाना, इकोनॉमिक इंप्लीकेशंस की बात अगर हम करें तो वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ह्यूमन लाइफ को सेव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो यूक्रेन की एम्बिशन है टू ज्वाइन नेटो, देखिए अभी उस जिद को बीच में रोकना पड़ेगा, ठीक है। अमेरिका कह रहा था, जो बाइडन कह रहे थे कि भाई ओपन डोर पॉलिसी है, कोई भी आके नेटो में ज्वाइन कर सकता है, फाइन। लेकिन अभी अगर इस तरह का मुद्दा हम फिर से उछालेंगे तो ये ये जो क्राइसिस है ये रिजॉल्व नहीं होने वाला। अगर व्लादिमीर पुतिन की ईगो हर्ट हुई है, अगर उसने बोला है नेटो को बार बार कि भाई आप ये लक्ष्मण रेखा मत क्रॉस करो, यूक्रेन हमारा है, ठीक है, तो यूक्रेन बेशक एक इंडिपेंडेंट कंट्री है लेकिन हमारे एथनिक टाइज हैं, तो अब इस बात को ज्यादा मिस इस बात को ज्यादा अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। तो एक यहां पे एक बात यहां पे ये भी करी गई है that clearly यहां पे चाहे हम अमेरिका की बात करें चाहे यूक्रेन की बात करें, उन्होंने कहीं ना कहीं मिस्टर पुतिन को बहुत हल्के में ले लिया था, बहुत लाइटली ले लिया था, तो ये एक बहुत बड़ा एरर हुआ है, ठीक है, और Ukraine is paying a very heavy price for that. For the present any extension of the NATO further eastward should be given up. इस तरह के आइडिया को भी गिव अप कर देना चाहिए। अभी इस क्राइसिस को रिजॉल्व करने की बात जरूरी है। अभी ये जो यूक्रेन के नेटो में आने के जो एम्बिशंस हैं उसका अभी मुद्दा इतना नहीं उछालना चाहिए। चलिए सो दोस्तों आज का last editorial, water management needs a hydro social approach. देखिए दोस्तों अगर हम पानी की बात करें, फ्रेश वाटर की बात करें, तो हम बार बार ये बात डिस्कस करते रहते हैं कि जो हमारे फ्रेश वाटर रिसोर्सेज हैं, ग्राउंड वाटर लेवल्स हैं, वो डिप्लीट हो रहे हैं, ठीक है। और ये बार बार ये बात बहुत सारी रिपोर्ट्स में भी आ चुकी है that by 2030 बहुत बड़ी प्रॉब्लम पड़ने वाली है। आबादी तो बढ़ती रहेगी, लेकिन अगर हम per capita consumption of water की बात करें वो भी बढ़ेगी, लेकिन जो सप्लाई है वाटर, जो सप्लाई है पानी की, वो कम होगी, ठीक है। तो ये जो फोर्थ असेसमेंट रिपोर्ट जो 2007 में आई थी आईपीसीसी की, वहां पे इस बात को बहुत सीरियसली हाईलाइट किया गया था, the link between societal vulnerability and modifications of water system, कि एज अ सोसाइटी हम कितने वल्नरेबल हो सकते हैं, जिस तरह से जो हमारे वाटर सिस्टम है वो ज्यादा मॉडिफाई किए जा रहे हैं, जिस तरह से जो हमारा अंडरग्राउंड वाटर टेबल है कितना डिप्लीट किया जा रहा है। तो इस रिपोर्ट में यह भी मेंशन था कि जो गैप होगा between demand and supply of fresh water that would reach up to forty percent. तो ऐसी सिचुएशन भी देखने को आ सकती है जब हमारे पास पानी पीने को ना हो।
तो अगर हम वाटर की बात करें, वाटर अवेलेबिलिटी की बात करें, water availability and sanitation for all, तो ये हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर सिक्स भी आ जाता है बाय ट्वेंटी थर्टी। तो अगर ये बात देखिए दोस्तों, अगर आप ये बात को लिख रहे हैं, इस थीम को लेकर आपको एसे में पूछा गया है या अगर आपको जी एस वन या जी एस थ्री में भी पूछा गया है, तो आप ये बातें जरूर वहां पे कोट कीजिए। ये जो रिपोर्ट्स की फाइंडिंग है, तो एक हम एजुकेटेड, एक वेल ओपिनियनेटेड अगर आंसर लिखेंगे तो उससे हमको लेवरेज मिलता है, हमको ज्यादा मार्क्स लेने हैं, राइट। जनरल कंटेंट, मोटा मोटा कंटेंट तो हर कोई लिखेगा, लेकिन कई बार हमको स्पेसिफिक, मैं बार बार कमेंट सेक्शन में लिखता रहता हूँ ना कि बी स्पेसिफिक, ठीक है। तो हम ज्यादा जेनरिक हो जाते हैं, पानी कम है तो ठीक है, ये तो आप ये बात लिख के आएंगे कि जी पानी की प्रॉब्लम है तो उससे आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले ना, आपको अपनी बातों को थोड़ा फैक्चुअल चीजों से सपोर्ट करना भी बहुत जरूरी है। अब जो latest UN world water development report दो हज़ार इक्कीस आई है, उसका टाइटल क्या है? वैल्यूइंग वाटर, कि कैसे हम वाटर को प्रॉपर्ली वैल्यूएट कर सकते हैं और कैसे हम वाटर मैनेजमेंट की टुवर्ड्स हम मूव कर सकते हैं। वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स की बात करें, रिवर वाटर्स की बात करें, कैसे उसको कंजर्वेशन का जो एम्फेसिस है वो बढ़ाने की बात यहाँ पे करी गई है। तो इंटर बेसिन ट्रांसफर प्रोजेक्ट्स की अगर हम बात करें तो आपने केन बेतवा वाटर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में सुना ही होगा, ठीक है। तो अगर इंटर बेसिन ट्रांसफर की बात करें, मोटे तौर पे क्या बात है, मोटे तौर पे ये बात है कि भी जो पानी है सरप्लस, जो सरप्लस बेसिन है जहां पे पानी ज्यादा है वो डेफिशिट बेसिन में जा सके, यानी कि पानी अगर केन बेतवा रिवर लिंकिंग की बात करें तो केन में पानी ज्यादा है, देखिए वैसे केन बेतवा दोनों ही यमुना की ट्रिब्यूटरीज हैं, तो केन से पानी बेतवा में जा सकता है, ठीक है। इंटरलिंकिंग ऑफ वाटर की बात आ गई, आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा जो बुंदेलखंड रीजन है वो ड्रॉट रीजन है, पानी की बहुत प्रॉब्लम है वहां पे, सूखा पड़ा रहता है वहां पे, तो कैसे बेतवा में पानी ट्रांसफर किया जा सकता है फ्रॉम द केन रिवर, ठीक है। तो अब ये एक बहुत मेजर हाइड्रोलॉजिकल इंटरवेंशन है to rectify the imbalance in the water availability, कि भी किसी जगह पे पानी बहुत ज्यादा है, किसी जगह पे पानी बहुत कम है। अब इसके चलते national river linking project of India, this is one of those ambitious projects under construction. अगर ये एग्जीक्यूट किया जाता है सक्सेसफुली तो this will end up in creating artificial water courses that are more than twice the length of earth's equator, and this will transfer one thousand nine hundred ten cubic kilometre of water annually. तो this has the potential of re engineering the hydrological system, जिसका जो इंपैक्ट होगा वो सिर्फ लोकल नहीं, रीजनल नहीं, बट ग्लोबल भी होगा। अब देखिए इंटर बेसिन ट्रांसफर प्रोजेक्ट्स की अगर हम बात करें तो इसका एक लॉजिकल कंसर्न भी आ जाता है। तो केन बेतवा रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो बहुत सारे कंसर्न्स भी रेस करे गए थे बाय द एनवायरमेंटलिस्ट कि अगर हम फॉरेस्ट रिजर्व्स की बात करें, पन्ना टाइगर रिजर्व की बात करें, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की बात करें, तो वो भी कितना ज़्यादा इंपैक्ट हो सकता है, राइट। डिफॉरेस्टेशन हो सकती है, पीपल माइट बी अनसेटल्ड, तो ये कंसर्न्स आ जाते हैं इंटर बेसिन ट्रांसफर प्रोजेक्ट से भी। तो अगर हम बात करें the national river linking project of India की, तो जो national water development authority of India है तो उसने ऐसे तीस रिवर आइडेंटिफाई करे हैं। तो चौदह जो लिंक्स हैं वो अंडर हिमालयन रिवर्स हैं और जो सोलह जो लिंक्स हैं वो अंडर द पेनिनसुलर रिवर्स हैं, ठीक है। तो ये आपके हिमालयन कंपोनेंट के आगे, for example Gandak, Ganga, Ghaghara, Yamuna, right, etcetera etcetera, और बाकी सोलह जो लिंक्स हैं आपके पेनिनसुलर कंपोनेंट के आ जाते हैं। तो कैसे ये वाटर्स को इंटरलिंक किया जा सकता है, जो मिशन है of this programme is to ensure greater equity in the distribution of water by enhancing the availability उन एरियाज में जहां पे सूखा ज्यादा पड़ा होता है। तो यानी कि वो जो अवेलेबिलिटी इनहांस की जाएगी ड्रॉट प्रोन एरियाज में, वो कहां से करी जाएगी? By transferring the water from the surplus basins.
तो यहाँ पे अगर हम बात करें अजम्पशंस की कि इंटर बेसिन ट्रांसफर प्रोजेक्ट की बात हो रही है, तो जो बेसिक अजम्पशन है, जो बेसिक प्रमाइस है ऑफ द आईबीटी कि भाई एक्सपोर्ट करेंगे वाटर को from the surplus basin to the deficit basin, ये तो एक बात होगी। लेकिन यहाँ पे कंटेस्टेशन आ जाता है on the concept of the surplus and deficit basin itself. देखिए अब जहां पे पानी की सप्लाई ज्यादा है तो क्या जो डोनर बेसिन है, तो अगर हम केन बेतवा की बात करें, तो अगर हम केन की बात करें तो वहां पे क्या इस बात की कैलकुलेशन करी गई है, अगर वहां पे जो लैंड यूज किया जा रहा है, वहां पे जो क्रॉप्स ग्रो किए जा रहे हैं, वहां पे जो कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस कैरी आउट करी जा रही हैं, तो उसके मद्देनजर रखते हुए जो फ्यूचर में जो वहां पे कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस कैरी आउट की जाएंगी, जो लैंड यूज चेंजेस वहां पे होंगे, जो लैंड यूज पैटर्न है वहां पे प्रेजेंट और फ्यूचर में जो होगा, उसकी कैलकुलेशन क्या वर्कआउट करी गई है। तो अभी देर आर इमर्जिंग कंसर्न्स, अगर हम चलो वाटर ट्रांसफरेबिलिटी की भी बात करें, so there are emerging concerns on the capacity utilization. चलो पानी ट्रांसफर कर दिया, लेकिन वो पानी कितना एफिशिएंटली यूटिलाइज किया जा रहा है। तो for example by 2016 India had created an irrigation potential for 112 million hectares, लेकिन ग्रॉस इरिगेटेड एरिया कितना था? सिर्फ 93 मिलियन हेक्टेयर्स। तो there is a gap of 19 to 20% between the available capacity and the utilized capacity. तो यहाँ पे दोस्तों केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट की भी बात थोड़ा ब्रीफली कर लेते हैं। तो अगर हम केन बेतवा लिंक की बात करें तो उसको पहली बार मूव किया गया था 1970 में, और इस आइडिया को, इस आइडिया को पहली बार कंसिडर किया गया था 1970 में। इसको रिवाइव कब किया गया? श्री अटल बिहारी वाजपेयी की जब सरकार थी 1999 में, ठीक है। तो इसका पर्पस क्या है? पर्पस है this is the first project under the national perspective plan for interlinking of the rivers. Under this project जो पानी है from the Ken river will be transferred to the Betwa river, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बुंदेलखंड रीजन भी आ जाता है जो कि बहुत ड्रॉट प्रोन एरिया है, और ये जो है दोनों जो रिवर्स हैं they are tributaries of river Yamuna. तो ये कुछ फैक्चुअल बातें यहाँ पे समझने के लिए। अब यहाँ पे दोस्तों अंत में बात करिए ग्रे वाटर यूज की। देखिए वाटर मैनेजमेंट की बात की जा रही है। अब हमने कितनी बार ये बात करी कि हमारे जो, अगर हम एमएसपी की भी बात करते हैं, हमारे एमएसपी ज्यादातर जो अट्रैक्टिव होते हैं वो राइस और वीट के लिए होते हैं। तो कितनी ज्यादा राइस और वीट की प्रोडक्शन की जाती है, कितनी ज्यादा राइस और वीट की कल्टिवेशन की जाती है। बार बार हम ये बात करते हैं कि इतना ज्यादा क्यों हमारे लैंड को खराब किया जा रहा है, हमारा ग्राउंड वाटर लेवल डिप्लीट हो रहा है राइस को अननेसेसरली इतना ग्रो करके। कितनी बार हम बात करते हैं कि भी हम राइस को एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, हम खूब सारा पानी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो मोस्टली जो हमारी खेती बाड़ी है इन्हीं दोनों क्रॉप्स के इर्द गिर्द सराउंड करती है, ठीक है। एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें, that, that uses little over, uh, little over 90% of the total water use in India. पानी की कमी आने वाली है, 2030 तक पानी इतना ज़्यादा नहीं होगा, आबादी तो बढ़ती रहेगी, आबादी तो नहीं कम होने वाली, लेकिन पानी की सप्लाई की कमी आएगी। तो यहाँ पे ये बात करी गई है मोटे तौर पे कि देखो अगर एग्रीकल्चर में इतना वाटर कंजम्पशन हो ही रहा है तो why not you utilize grey water. अब बात यहाँ पे थी कि ग्रे वाटर क्या होता है, ठीक है। Grey water refers to the domestic waste water जो कि जनरेट होता है आपके हाउस होल्ड में। देखिए अब इसमें जो ग्रे वाटर है ना, जैसे आप ऑफिस की बात करें, स्कूल्स की बात करें, हाउस होल्ड्स की बात करें, तो आपका जो किचन में जो पानी आता है, या अगर आप हैंड्स वॉश करते हैं, ठीक है, तो जो पानी जिसमें फीशल कंटामिनेशन नहीं होता, ठीक है, उस सो जिसमें फीशल कंटामिनेशन नहीं होता उसके अलावा जैसे मान लीजिए आप हाथ धोते हैं अपना, आप गाड़ी धोते हैं, किचन में जो पानी यूटिलाइज किया जाता है उसको ट्रीट करके उस वेस्ट वाटर को ट्रीट करके, यानी कि देखिए वेस्ट वाटर तो फीशल कंटामिनेशन वाला भी होता है, ठीक है, लेकिन जो वेस्ट वाटर है विदाउट फीशल कंटामिनेशन उसको ट्रीट करके कैसे वो पानी यूटिलाइज किया जा सकता है इरिगेशन पर्पस के लिए, ये बात समझनी जरूरी है। तो 55 to 75% of the domestic water जो हम यूज करते हैं नहाने के लिए, हाथ धोने के लिए, whatever it is, that turns into grey water depending on the nature of the use, लोगों की आदतें और क्लाइमेटिक कंडीशंस। तो ये जो डिस्चार्ज है of untreated grey grey water, तो यहाँ पे ये बात करेगी जो अनट्रीटेड ग्रे वाटर है अगर इसको अच्छी तरीके से यूटिलाइज किया जा सकता है, इसको अगर प्रॉपर तरीके से इसको ट्रीटमेंट देके अगर इसको हम इरिगेशन के लिए यूज कर लिए, इरिगेशन के लिए यूज करें तो वो ज्यादा बेटर रहेगा। इंस्टेड होता क्या है कि जो अनट्रीटेड ग्रे वाटर है इसको डिस्चार्ज किया जाता है along with the industrial effluents into the fresh water bodies, जिससे पोल्यूशन एक्वेटिक इकोसिस्टम में और ज्यादा बढ़ता है। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या बनता है, discuss about the national river linking project of India, how crucial is uh, interbasin transfer, uh, interbasin uh, transfer IBT in terms of water management. इसको आप 250 शब्दों में कमेंट कर सकते हैं। चलिए सो दोस्तों ये थे आज के तीन एडिटोरियल। सो दो क्वेश्चंस हैं तो जरूर अटेम्प्ट करिए अगर आपको टाइम लगता है कमेंट सेक्शन में, फीडबैक आपको विद इन 24 आवर्स डेफिनेटली मिलेगा। बाकी दोस्तों मिलेंगे कल और चर्चा के साथ, तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, जय हिंद।